बहुत ही दिगज नेता रगवन्स परसाद सिंग ने दुनिया को अलविदा कह दिया रगवन्स परसाद सिंग एक ऐसे कदावर नेता जिन्होंने राज़त को मजबूती परदान की 32 वरसों से राज़त सुप्रीमोल लालू परसाद यादव के साथ खड़े रहे उनके अस्तम्ब बने रहे उन्होंने आज धरती छोड़ दी बेहत दुखी चल रहे रगवन्स परसाद सिंग इन दिनों वेंटिलेटर सपोर्ट पर थे दिल्ली एम्स में इलाज करवा रहे थे ऐसा नहीं लग रहा था कि उनके बचने की उमीद नहीं है क्योंकि जिस हिसाब से वह खत लिख करके अपनी बातें कह रहे थे कोई सोच भी नहीं सकता था कि रगवन्स परसाद सिंग इतने दूर चले जाएंगे लेकिन सत्य यही है कि रगवन्स परसाद सिंग का निधन हो गया है 1946 में जनवे रगवन्स परसाद सिंग सब को दुखी करके चले गए इस वक्त बिहार में चुनाव था उनसे उम्मीदें लोग लगाये जा रहे तेसा लग रहा था कि रगवन्स परसाद सिंग सभी बिमारियों को मात दे कर बिहार आएंगे उसी तेवर में लोटेंगे उसही अंदाज होगा लोगों को जवाब देने का बिरोधियों को चित करने का लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ यह आवाज हमेशा के लिए खामोश होगी कई निताओं ने इसमें सोत प्रकट किया है लालू यादब जो उनके सब से कड़ी भी थे वो निशब्द हो गये हैं उन्होंने कहा कि रगवन्स बाबू ये आपने क्या कर दिया हमने कहा था का आप कही नहीं जा रहे हैं लेकिन आप इतने दू चले गए रगवन्स परसाद सिंग की राजनीत की अगर बात करें तो वो काफी दिगज निता रहे हैं केंद्रिया मंत्री रहे हैं कई बार के सांसद रहें MLC रहे बिहार सरकार में भी उनकी भूमिका रही तो ऐसे में इस निता का जाना राजनीत के लिए थे वो अपूर्णिय च्छती ही कही जाएगी इलाज अभी थे लेकिन इससे पहले उन्हें कोरोना हुआ था वो बिहार में इलाज करवाये थे पटना एम्स में वहाँ से ठीक होने के बाद फिर से उनकी तव्यत बिगर गई थी जिसके बाद वे दिल्लियंस में भड़ती हुए थे वहाँ पे इलाज कराने के दवरान ही उनका मन लगातार तूटता जा रहा था पार्टी में चल रही गतिविजियों से राज़त में वह जुरे रहे लंबे अर्से तक राज़त को मजबूती देने वाली रगवन्स परसाद सिंग उपेक्षा का शिकार होने लगे थे इस बात का दुख उन्हें लगने लगा था वो इस बात को जाहर भी कर रहे थे क्योंकि वह बेबाक बोलने वाले नेता रहे खामोश नहीं रहते थे हर एक मुद्दे पर बेवाकी से बोलना लालू परसाद का सपोर्ट करना या उनकी एक अधा थी वो इसी से विरोधियों को घेरते भी थे और सायद सबको परशंद भी आते थे इनके परिवार से कोई पॉलिटिक्स में नहीं है बेटा विदेश में रहता था पिता की बीमारी की ख़बर सुनकर वह इंडिया आया अपने पिता के पास पहुंचा लेकिन सब कुछ अब धरा का धरा रह गया रगवन्स परसाद सिंग ने लोगों को अलविदा कह दिया को दिया वह प्रोफेसर रगवन्स परसाद सिंग अब किसी को नहीं दिखेंगे आवाज उनकी खामोश हो गई विमार चल रहे थे लेकिन बिहार की सियासत में वह एक धरोहर के रूप में याद किये जाएंगे उन्होंने जो चिठ्थियां लिखी थी एक तो लालु परसा बेचने लगते हैं आपके ही पार्टी में कई ऐसे नेता हैं कई ऐसे लोग हैं जो इस तरह के काम में हैं इन्होंने यहां तक कह दिया कि जब आप पार्टी का पोस्टर बनाते हैं तो पांच महापुरूस की बजाय अपने ही परिवार के पांच लोगों की तस्वीरें क्य लग जाती थी लेकिन दिल्ली एंस में इलाजरत रगुवन्स परसाद सिंग उन्हें ने फैसला कर लिया था कि राज़त को छोड़ना है राष्ट्रियो पाध्यक्स पद को त्याग देना है तो पीछे मुर कर नहीं देखे लेकिन किसी ने यहां उम्मीद नहीं की थी कि रग भूमी का निभाएंगे वो पाती बदलेंगे तो जद्यू में जाएंगे ऐसी बाते हो रहे थी उन्हें बड़ी जिम्मेदारी मिलेगी लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ और रगवन्स परसाद सिंग ने दुनिया छोड़ दी और इसके साथ ही रगवन्स परसाद सिंग की अ रगवन्स परसाद सिंग एक उम्र होने के बाद भी लालू परसाद यादव जब जेल जा रहे थे तो उस वक्त भी उनके साथ खड़े रहे कोट की सुनवाई हो हर मामला हो वहां दिखते थे लेकिन इस दवरान जो आज के जो यूथ पलिटिक्स की जब बात शुरूई त इन सारे बातों से वो नराज दिख रहे थे उन्होंने खुल कर लालू परसाद यादव के नाम खत भी लिखा था कि पार्टी में गतिवी धियां सही नहीं चल रही है पार्टी में कोई जवाब देने वाला नहीं है और नहीं संगठन अस्तर पर कोई काम हो रहा है तो अंत उतना राज भी नहीं आ रहा था इतना ही नहीं रगवन्स परसाद सिंग ने एक भिक्षा पात्र की मांग की थी वैसाली में देने के लिए वो चाते थे कि अब अंतिम समय में वो जान रहे थे कि उनकी ख्वाई से जो है अब मैं खत लिख दूँ वही पूरी हो जाए तो बहुत है क्योंकि वो अंदर-अंदर समझ चुके थे कि उन्हें जाने का वक्त हो गया है यह बात सायद आम लोग यह बिहार के अन्य राज निता नहीं समझ पाए उन्होंने मुख्यमंत्री नितिश कुमार से यह अपेल की है कि वैसाली में भी घंडो तोलन होना चाहिए क अन्वता के लिए भी अपुर्णिय अच्छती कही जाएगी अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें सब्स्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाए